नमस्कार, बहुत स्वागत है आप सभी का total tv में और मैं हूँ आपके साथ जया पाल। चलिए शुरुआत करेंगे, रुक करेंगे इस वक्त की तमाम बड़ी और अहम खबरों की। Delhi क्राइम ब्रांच ने इनामी जालसाज को गिरफ्तार किया है। आरोपी ने राजस्थान पुलिस की वेबसाइट को हैक किया था, तो वहीं हैक के बाद आरोपी जयपुर पुलिस के नाम से बैंकों को मेल भेजता था। मेल भेजकर विवादित बैंक खातों को फ्रीज करवाता था। बैंक खातों को फ्रीज करवाने के बाद मोटी रकम वसूलता था। पहले भी Delhi, मुंबई और हैदराबाद में किया जा चुका है गिरफ्तार। तो बड़ी अपडेट आप तक पहुँचा रहे हैं, इसमें आपको बताते चले कि बड़ी कार्रवाई की गई है आरोपी के ऊपर और Delhi क्राइम ब्रांच ने इनामी जालसाज को फिलहाल गिरफ्तार कर लिया है। हमारे साथ हमारे सहयोगी अजीत लाइव जुड़े हुए हैं और ज्यादा जानकारी लेंगे। अजीत, क्या अपडेट मिल पा रही है इस पूरे मामले को लेकर, क्योंकि इसमें Delhi क्राइम ब्रांच ने इनामी जालसाज को गिरफ्तार कर लिया है?
जी हाँ, बिल्कुल। देखिए, दरअसल जब इससे पूछताछ की गई और इसके बारे में Delhi क्राइम ब्रांच ने जानकारी ली तो ये पता चला कि ये गाजियाबाद का निवासी है और इसका नाम सौरभ साहू है। दरअसल ये 10वीं पास है और ये पहले भी Delhi, मुंबई और हैदराबाद में इसको पुलिस ने गिरफ्तार किया था। उस समय जो है ये, ये अभिनेता हो या राजनेता जो बड़े थे, उनके सीडीआर जो है टेलीकॉम कंपनियों को मेल करके जयपुर पुलिस की वेबसाइट के जरिए, मेल आईडी के जरिए और उनके सीडीआर को लेता था और उसके बाद ये कई अलग-अलग कंपनियों को जो है बेच देता था और मोटी रकम जो है उनसे कमाता था। जयपुर पुलिस को जो है शिकायत मिली थी। शिकायत मिलने के बाद कि एक बैंक कर्मी की जो है इसने जो है अकाउंट हैक किया है और अकाउंट हैक करने के बाद उसके जो पैसे हैं वो भी जो है वो निकाले गए हैं, जिसके बाद जो है जानकारी मिली और इसके बाद ये पता चला कि ये पुलिस से बचने के लिए जो है अलग-अलग राज्यों में जो है ये छुप रहा है, जिसके बाद जयपुर पुलिस ने Delhi क्राइम ब्रांच से इसकी जानकारी साझा की और मदद की, मदद के लिए कहा, जिसके बाद Delhi क्राइम ब्रांच ने इसको गिरफ्तार किया है महिपालपुर से। दरअसल ये अपने पुराने दोस्तों से वहां पर मिलने के लिए गया था और इसके बाद वहीं से इसको गिरफ्तार किया गया। जब इसने क्राइम ब्रांच की टीम को देखा तो वहां से भागने का प्रयास किया, लेकिन इसे गिरफ्तार कर लिया गया। ये गाजियाबाद का निवासी है। ऐसे में पुलिस ने जब इससे पूछताछ किया और इसके बारे में पूरा विश्लेषण किया तो ये पता चला कि ये बैंक खातों को भी फ्रीज करवाता था, बैंकों को मेल करके, और उसके बाद मोटी रकम जो है वसूलता था। और सीडीआर भी इसके पास से जब जानकारी में पता चला कि चाहे वो अभिनेता हो या राजनेता, पूर्व में भी जो इसके ऊपर मामले दर्ज थे वो टेलीकॉम कंपनियों को ये पुलिस की मेल आईडी से मेल करके और उनके सीडीआर को जो है लेता था और सीडीआर को लेने के बाद ये बड़ी-बड़ी कंपनियों को बेच देता था जो विवादित होती थी और उनसे जो है मोटी रकम कमाता था। जिसके बाद कई राज्यों में इसके खिलाफ पहले से भी मामले दर्ज थे और Delhi में भी ये पहले भी गिरफ्तार हो चुका था, लेकिन ये जमानत पर रिहा चल रहा था। जिसके बाद शिकायत के बाद जयपुर पुलिस ने जो है इसके ऊपर पचास हजार का इनाम भी घोषित किया हुआ था और इसके बाद Delhi क्राइम ब्रांच की टीम ने Delhi के महिपालपुर से इसे गिरफ्तार कर लिया। जी
बिल्कुल, तो क्या ये सिर्फ अकेला ही बताया जा रहा है, क्या इसके साथ इसकी गैंग में और भी जो उसके गुर्गे या और भी लोग हैं?
जी हाँ, बिल्कुल। देखिए, जयपुर पुलिस ने जब इस पूरे मामले की जांच शुरू की तो इससे जुड़े कई लोगों को गिरफ्तार किया। ऐसे में जो मुख्य मास्टरमाइंड था सौरभ साहू, इसके बारे में जब जानकारी विकसित की गई तो ये पता चला कि दिल्ली या उसके आसपास के इलाकों में जो है ये छुपा हो सकता है, क्योंकि पुलिस से बचने के लिए लगातार ये प्रयास कर रहा था और दिल्ली में एक बार ये पूर्व में भी गिरफ्तार किया जा चुका था।
जी
जिसके बाद दिल्ली क्राइम ब्रांच की टीम जो है इसकी तफ्तीश करती है और उसके बाद गुप्त सूत्रों से जानकारी मिलती है कि ये अपने पुराने मित्रों से जो है ये मिलने के लिए दिल्ली के महिपालपुर में पहुंच सकता है। जिसके बाद वहां पर टीम जो है जाल बिछाती है और जाल बिछाने के बाद जब टीम को ये पता चलता है कि सौरभ साहू जो है वो महिपालपुर में पहुंच चुका है तो वहां से इसको गिरफ्तार किया जाता है। गिरफ्तार करने के बाद पुलिस जो है अब इससे पूछताछ कर रही है और पूछताछ करने के बाद ये साफ हो पाएगा कि अब तक इसने कितने मामलों को जो है अंजाम दिया है। जी।
बिल्कुल, तमाम जानकारी साझा करने के लिए।